हेलो एव्रिवन वेल्कम टू आदर्सिकेडमी जिन लोग को इस वीडियो का नॉटिफिकेश से मिल गया है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग बता दीजिए ठीक है यह है आपका वन इयर पूरे एक साल का करेंट अफेयर का पार्ट नॉबर वन ठीक है तो पूरे एक साल के करेंट अफेयर को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं और ये वीडियो आपको डेली सुबह 7 बजे मिलेगा ठीक है डेली 7 बजे प्रीमियर यानि लाइव के आपको अफेयर को पूरे एक साल का करेंट अफेयर रहेगा पार्ट नॉबर वन है ऐसे ही आपको सारे पार्ट मिल जाएंगे जल्दी जल्दी कवर कराऊंगा ठीक है और इस वीडियो में हम लोग पुरुसकार और जो सम्मान से रेटेट जो है जो एवाड लोगों के दिय उतार देगा और फिर आपसे कोशन बूच लेगा ठीक है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता हो तो जरूर इस वीडियो को लाइक करें और जो भी मेरे दोस्ट चैनल पर नए हैं नीचे लाल करका एक सस्क्राइब का बटन दिख रहा होगा उसको प्रस करके चै अब इस भारती ये भाषाओं में वार्सिक साहित अकादमी पुरुषकार की घोश्रागी तो किसे हिंदी भाषा के साहित अकादमी पुरुषकार से सम्मानित किया जाएगा तो इसका जो सही उतर है वो है डी चित्रा मुदगल को ओके नेश्ट कोशन दिसंबर 2018 में किस मं जाहत्यों के लिए इस काच पुरुषकार पुरुषकार प्रदान किया गया तो इसका जो सही उतर है वो है नवीन अब हम नविकरडी और जा मंत्रा लेगो ओके नेश्ट कोशन फुटबाल की दुनिया के सबसे प्रतिष्टित पुरुषकारों में से एक बैलोन डी ओर की कोश्टा 3 दिसंबर 2018 को पेरिश में की गई तो पुरुषवर्ग में यह पुरुषकार किसे प्रदान किया गया तो इसका जो सही उतर है वो है लुका मोटरिक आप्शन तीसरा ठीक है नेश्ट कोशन 8 नवंबर 2018 को किस भारती अंत्रिछवय ज्यानिक को इंटरनेशनल वो आठ नवंबर 2018 को किस भारती पत्रकार को वर्स 2018 के प्रतिष्टित लंदन प्रेस फ्रीडम एवार्ड से सम्मानित किया गया तो इसका जो सही उतर है वो है आप्शन B स्वाती चतुरवेदी को नवंबर 2018 को राष्टिय धनवंतरी आईरवेद प्रुषकार 2018 का वित्रड किया गया इस प्रुषकार से सम्मानित व्यक्तियों में शामिल नहीं है तो इसका जो सही उतर है वो है वैद्य राज कुमार शुकला बाकि तीन लोगों को जो है सम्मानित किया गया है नवंबर 2018 में किस फुटबाल खिलाडी ने ला लीगा सिर्स स्कोरर पुरुषकार पिचीची पुरुषकार 2018 जिसका नाम है इसको प्राप्ट किया है तो यहाँ पर जो सही उतर है वो है लियोनिल मेसी इनको जो है पिचीची पुरुषकार 2018 फुटबाल खिलाडी है इनको ये प्रदान किया गया है सबस्यादे स्कोर की वज़ा से नवंबर 2018 में सांती निसस्ती करण और विकास हेतु वर्स 2018 का इंद्रा गादे पुरुषकार किसे प्रदान किया गया तो इसका जो सही उतर है वो है Center for Science and Environment यानि Option C नवंबर 2018 में किसे स्याजी रत्मे पुरुषकार से सम्मानित किया गया तो यहाँ पर जो सही उतर है वो है अमिताब बच्चन को Option C वर्स 2018 का प्रतिष्टित मैन बुकर पुरुषकार किसे प्रदान किये जाने की गोश्टा की गई तो इसका जो सही उतर है वो है स्याजी रत्मे पुरुषकार किये जाने की गोश्टा की गई तो इसका जो सही उतर है वो है मुहम्मद जहूर ख्याम हाश्मी ओके नेश्ट कोश्टन 24 अक्टूबर 2018 को किसे पहला विश्व क्रिशी प्रुषकार प्रदान किया गया तो इसका जो सही उतर है वो है प्रोफेशर M.S. स्वामी नाथन यानि आप्शन B नेश्ट कोशन 24 अक्टूबर 2018 को किन सरकार ने वर्स 2014-14-15 तथा 16 के लिए टैगोर सांस्कृतिक शमर्षता प्रुषकार गोसित किया तो वर्स 2016 का यह प्रुषकार किशे प्रदान किया जाएगा तो इसका जो सही उतर है वो है A. राम वन्जी सुतार नेश्ट कोशन 24 अक्टूबर 2018 को किसे वर्स 2018 के शियोल शांतिक प्रुषकार से सम्मानित किया जाने की गोश्टा की गई तो इसका जो सही उतर है वो है B. भारत के प्रदान मंतरी नरिन मोदी को नेश्ट कोशन 17 अक्टूबर 2018 को किसे 27 में व्याज शम्मान से सम्मानित किया जाएगा तो इसका जो सही उतर है वो है D. मम्ता कालिया नेश्ट कोशन 12 अक्टूबर 2018 को भारत के किस राज जी को UN खादी अंक क्रिशी संगठन के प्रतिष्टित अवार्ड जिसका नाम है Future Policy Gold Award 2018 इससे सम्मानित किया जाने की गोश्टा की गई तो इसका जो सही उतर है वो है सिक्किम ठीक है सिक्किम यहाँ पर सही उतर होगा नेश्ट करिंट अफेर कोशन 1 अक्टूबर 2018 को किसे वर्स 2018 का चिकिस्सा का नोबल प्रुष्कार प्रदान के जाने की घुश्टा की गई तो जेम्स पी अक्टूबर 2018 को वर्स 2018 का अर्स सास्त्र का नोबल प्रुष्कार प्रदान की जाने की जो गोश्टा की गई वो किसे की गई तो विलियम डी नाड हास एवं पाल एम रोमर यानि कि अप्शन भी आपका यहाँ पर सही उतर हो जाएगा दूसरा वाला 4 अक्टूबर 2018 को प्रदान मंत्री ने मोदी ने राश्टी ये स्वच्छ सर्विछड ग्रामिड 2018 के अधार पर अधिक्तम जन भागिदारी के सार्थ सीर्स अस्थान पाने वाले जिले और राज्यों को पुरुष्कित किया तो इसमें किस राज्जी को सर्वस्रिष्ट राज्जी का खिताब दिया गया तो इसका जो सही उतर है वो है हरियाडा ऑप्शन डी तो इसका जो सही उतर है वो है रिचर्ड हेंडरसन यानि ये डी वाला जो है सामिल नहीं या बाकी ये तीन जो है वो शामिल है तो तीनों याद रखेगा हो सकता हो कोशन इस तरीके से पुछके कि कौन सा सामिल है नेक्ट कोशन अक्टूबर 2018 में दिल्ली घराना की सुर्षागर सुसाइटी ने किसे उस्ताद चाद खां लाइफ टाइम अचीवमेट अवार्ड प्रदान किया तो इसका जो सही उतर है वो है भी पंडित विश्व मोहन भट को नेक्ट कोशन अक्टूबर 2018 में ही पोश्वन महा के दौरान सोसल मीडिया में बेस्ट कैंपेनिंग हेतुराष्टी अस्तर पर किस राजजी को प्रथम पुरुष्कार से पुरुष्कित किया गया इसका उतर है ए उतरप्रदेश ओके यूपी नेक्ट कोशन अक्टूबर 2018 में भारतिय मुल के किस अमेरिकी प्रोफेशर को अमेरिकन ये जो तीन लिखा हुआ इसका कोई मतलब नहीं है ठीक है तो अमेरिकन फिजिकल सोसाइटी द्वारा प्रतिश्ट पुरुष्कार 2019 प्रदान किये जाने की गोश्टा की गई तो इसका जो सही उतर है वो है अब है अस्तिकर ठीक है आप्शन सी होगा नेश्ट कोशन 26 सितंबर 2018 को शयुक्त राष्ट के चैंपियंस आफ दा अर्थ अवार्ड 2018 की गोश्टा गी गई तो नीती नेतित के स्रेडी में किसको इस अवार्ड के लिए चुना गया तो इसका सही उतर है एमियोनियल मैक्रो और नरेंद्र मोधी को ओकी ऑप्शन यहाँ पर सही उतर होगा मैं कोशिस करूँगा डेली आपको यह मिल जाए और जितने भी आने वाले एक्जाम उसके लिए यह बहुत ही इंपोर्टन होने वाला है और यूभी पुलिस और जो एक्जाम के दियारी कर रहे है उस वीडियो को जरूर देखें आगे कोशिंस के संख्या बढ़ाएंगे मैं 50 कोशिंस भी करने की कोशिस करूँगा बढ़ जितने कोशिंस मैं प्रवाइड कर रहा हूं उनको जरूर कवर करें ठीक है तो वीडियो अच्छा लगा हो तो डिफिनिटी लाइक करिएगा और एक सेर तो जरूर कर देजेगा अपने दोस्तों के साथ तो चलिए मिलते ह अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन वंदे मात्रम